हेलो गुड मॉर्निंग जोहार, मैं संजय, आप सभी का news jharkhand में स्वागत है। चलिए शुरुआत करते हैं आज की झारखंड की बड़ी खबरों के साथ। पहली बड़ी खबर की बात करें तो पेट्रोल पंपों पर अब बिना मास्क व हेलमेट के पेट्रोल नहीं मिलेगा। चाईबासा में पेट्रोल पंपों पर अब बिना मास्क व हेलमेट के पेट्रोल नहीं मिलेगा। पेट्रोल के लिए ग्राहकों को मास्क व हेलमेट अनिवार्य किया जा रहा है। दरअसल कोरोना संक्रमण को रोकने के लिए जिला प्रशासन नए नए उपाय कर रहा है। इसी क्रम में उपायुक्त अनन्य मित्तल ने यह आदेश निकाला है कि पेट्रोल पंपों पर बिना मास्क वालों को पेट्रोल नहीं मिलेगा। इस संबंध में सभी पेट्रोल पंप संचालकों को दिशा निर्देश दिए गए हैं। साथ ही साथ इस आदेश का सख्ती से पालन करने को भी कहा गया है। इसी तरह जो बैंकों व दुकानों में भी बिना मास्क के एंट्री पर रोक लगाने का निर्देश जारी किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पारा शिक्षकों का आंदोलन स्थगित। एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने 16 अप्रैल को प्रस्तावित मुख्यमंत्री आवास का घेरावा स्थगित कर दिया है। मोर्चा के संजय दुबे ने बताया है कि कोरोना संक्रमण को देखते हुए आंदोलन फिलहाल स्थगित करने का निर्णय लिया गया है। स्थिति सामान्य होने पर फिर से आंदोलन की घोषणा की जाएगी। राज्य के पारा शिक्षक सेवा शर्त नियमावली बनाने एवं वेतनमान को लेकर चरणबद्ध आंदोलन कर रहे हैं और विधानसभा के बजट सत्र के दौरान राज्य भर में पारा शिक्षकों ने विधानसभा का घेरावा किया था। अगली बड़ी खबर की बात करें झारखंड मौसम विभाग से कि अगले पांच दिनों तक मौसम शुष्क रहेगा, चढ़ेगा पारा। पिछले दिनों शुक्रवार को राजधानी व आसपास के जिलों में तेज हवा, बारिश और गर्जन के बाद शनिवार और रविवार को लोगों को जो है गर्मी से थोड़ी राहत मिली। राजधानी सहित करीब करीब जो है सभी जिलों का अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस के नीचे रहा। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जारी किया है कि अगले पांच दिनों तक मौसम शुष्क रहेगा और अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस तक जा सकता है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में रेल हादसा, शटिंग के दौरान आपस में टकराई दो मालगाड़ी। झारखंड के चक्रधरपुर रेल मंडल के आदित्यपुर रेलवे स्टेशन से पहले रविवार दोपहर तीन बजे बड़ा रेल हादसा हो गया है। लाइन नंबर पंद्रह के पास जो है मालगाड़ी बेपटरी होने के कारण दो मालगाड़ी आपस में टकरा गई है। रेलवे सूत्रों के मुताबिक रेलखंड के पंद्रह नंबर लाइन से मालगाड़ी जा रही थी। इसी क्रम में बगैर सेफ्टी के रेलखंड की जो है चौदह नंबर लाइन पर दूसरी मालगाड़ी सेटिंग करने के दौरान जो है टकरा गई है। रेलखंड को सुचारू करने का काम किया जा रहा है। इस लापरवाही के कारण बड़ी घटना होते होते बच गई है। घटना में रेलवे की ओर से हेडलाइन का जो है केबल पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया है। हादसे की सूचना के बाद जो है रेलवे के अधिकारी मौके पर पहुंचे हैं और रेल अधिकारियों ने निरीक्षण करके रेल यातायात सुचारू करने के निर्देश दिए हैं। अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोरोना को मात देने की तैयारी, रांची सदर अस्पताल कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल घोषित। अल्बर्ट एक्का चौक स्थित सदर अस्पताल को कोविड नाइन्टीन हॉस्पिटल घोषित कर दिया गया है। राजधानी रांची में कोरोना वायरस के लगातार बढ़ते संक्रमण को देखते हुए रांची जिला प्रशासन ने पूरे हॉस्पिटल परिसर को कोविड सेंटर के रूप में तब्दील कर दिया है। यहाँ के सभी ओपीडी को बंद कर दिया गया है। सामान्य मरीजों का इलाज अब यहाँ पे नहीं होगा। सिर्फ जो है कोरोना संक्रमित मरीज यहाँ भर्ती होंगे और कोरोना के संदिग्ध मरीजों का सैंपल लिया जाएगा। रांची डीसी छवि रंजन ने रविवार को सदर हॉस्पिटल परिसर में व्यवस्था का जायजा लेते हुए यह जानकारी दी है।
अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोरोना का असर, मैट्रिक व इंटर की परीक्षा के दौरान प्रत्येक केंद्र के दो कमरे रखे जाएंगे रिजर्व। परीक्षा के दौरान यदि छात्रों में कोरोना संक्रमण के लक्षण दिखाई देते हैं तो वैसे छात्रों के लिए अलग से परीक्षा दिलाने की व्यवस्था की जाएगी। इसके लिए सभी परीक्षा केंद्रों में अलग से दो कमरों को रिजर्व रखा जाएगा। साथ ही कोविड के कारण अगर किसी भी छात्र की परीक्षा छूट जाती है तो ऐसी स्थिति में परीक्षार्थियों को पहले इसकी पूरी जानकारी केंद्र को देनी होगी। बाद में जैक की परीक्षा समिति इस पर निर्णय लेगी। चार मई से शुरू होने वाली मैट्रिक और इंटर की परीक्षा कोरोना गाइडलाइन के साथ आयोजित की जाएगी। कोविड के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए इस बार काफी सतर्कता बरती जा रही है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो बेकाबू हुआ कोरोना, 24 घंटे में आए डेढ़ लाख से ज्यादा नए केस, आठ सौ उनचालीस लोग की मौत। देश में दिनों दिन कोरोना वायरस संक्रमण की स्थिति भयावह रूप लेती जा रही है। रोजाना बड़ी संख्या में कोरोना वायरस के नए मामले सामने आ रहे हैं। इसी दौरान लोग की मौत का आंकड़ा भी बढ़ रहा है। इसी बीच रविवार को स्वास्थ्य मंत्रालय की ओर से जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटे में एक लाख बावन हजार आठ सौ उन्नासी मामले सामने आए हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार भारत में पिछले 24 घंटे में आठ सौ उनचालीस लोग की मौत हो गई है। इसी अवधि के दौरान नब्बे हजार पाँच सौ चौरासी लोग अस्पताल से डिस्चार्ज हुए हैं। इसी के साथ जो है अब कोरोना के कुल संक्रमितों की संख्या एक करोड़ तैंतीस लाख अंठावन हजार आठ सौ पाँच पर पहुंच गई है। वहीं कुल मौत का आंकड़ा एक लाख जो है उनहत्तर हजार दो सौ पचहत्तर पर पहुंच गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो पलामू में पुलिस और उग्रवादियों के बीच मुठभेड़, ईंट भट्टा संचालक से रंगदारी मांगने आए थे उग्रवादी, दो देसी राइफल और चार गोली बरामद। हुसैनाबाद थाना क्षेत्र में शनिवार की देर रात उग्रवादी संगठन झारखंड जनमुक्ति परिषद और पुलिस के बीच मुठभेड़ हो गई। इसमें पुलिस को भारी पड़ता देख उग्रवादी अपना हथियार छोड़ भाग निकले। घटनास्थल से सर्च अभियान में पुलिस ने जो है दो देसी राइफल, चार गोली, नक्सली पर्चा और वर्दी बरामद किया है। जेजेएमपी के आठ सदस्य हथियार के साथ जो अकोनी गांव में राम प्रवेश महतो के ईंट भट्टे पर लेबी मांगने के लिए पहुंचे थे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो मधुपुर उपचुनाव में जाने वाले पुलिसकर्मियों को मिले कैशलेस चिकित्सक सुविधा, एयर एम्बुलेंस तैनात हो। आईजी अभियान एबी होमका ने राज्य के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी को पत्र लिखकर अनुरोध किया है कि मधुपुर उपचुनाव में तैनात किए जाने वाले पुलिसकर्मियों के लिए कैशलेस मेडिकल ट्रीटमेंट की व्यवस्था की जाए एवं उनका बीमा कराया जाए। साथ ही उन्होंने आकस्मिक मदद के लिए मतदान के दिन अनिवार्य रूप से एयर एम्बुलेंस तैनात करने का आग्रह किया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो श्रमिक कंट्रोल से मांग सकते हैं मदद। झारखंड के अंदर अंतर्राज्यीय सभी श्रमिकों, प्रवासी मजदूरों, कामगारों को किसी प्रकार की समस्या हो तो वह राज्य के प्रवासी नियंत्रण कर से संपर्क कर अपनी पूरी बात बता सकते हैं। श्रमिकों को पंजीकरण और विभागीय योजनाओं का लाभ राज्य के बाहर काम कर रहे श्रमिकों के अधिकार का हनन होने पर मदद की जाएगी। इसके लिए टोल फ्री नंबर भी दिया गया है zero six five one two four eight one zero double five पर संपर्क किया जा सकता है। वही दूसरा व्हाट्सअप नंबर जो है nine four seven zero one three two five nine one पर भी संपर्क किया जा सकता है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो कोरोना संक्रमण का असर, कोविड नाइन्टीन से मरने वालों की संख्या अचानक बढ़ी तो सौ गृह की दोनों मशीनें हुई खराब, मोक्ष के इंतजार में है संक्रमितों के शव। रांची हरमू मुक्तिधाम में शवदाह गृह की जो है दोनों मशीनें रविवार को अचानक खराब हो जाने से कोरोना से मृत लोगों के शव को जो है जलाने की समस्या आ रही है। इसे देखते हुए रांची डीसी छवि रंजन ने नगर आयुक्त को पत्र लिखकर गैस आधारित शवदाह गृह की दोनों मशीनों को जल्द से जल्द मरम्मत करने के लिए कहा है, ताकि जो है कोरोना संक्रमितों के डेड बॉडी का अंतिम संस्कार समय पर किया जा सके। मशीन के जो है खराब हो जाने से दस शव अब भी नहीं जलाए जा सके हैं। खबर की बात करें तो गढ़वा के सोनपुरवा अंतर्राष्ट्रीय बस डिपो की घटना, शहर के बस अड्डे में मिले पांच लवारिस बैग, मचा हड़कंप, पुलिस जवानों को किया गया तैनात। शहर के जो है सोनपुरवा अंतर्राष्ट्रीय बस डिपो में रविवार को संदिग्ध जो है पांच लवारिस बैग मिलने से हड़कंप मच गया। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और बैग के पास जाने से सभी को रोक दिया गया। पुलिस जवानों ने बैग को जो है चारों ओर से घेर लिया और मौके पर जो है सीआरपीएफ की डॉग स्क्वाड टीम को बुलाया गया। टीम ने बैग को खोलकर देखा तो उसमें भूसा भरा निकला। हालांकि जो इसे नशीले पदार्थ से जोड़कर देखा जा रहा है। बस स्टैंड के दुकानदारों ने बताया कि जब वह सुबह दुकान खोलने पहुंचे तो वहां पांच बैग को रखा देखा। करीब पांच घंटे बीत जाने के बाद भी जब बैग को कोई लेने नहीं आया तब जो है इसकी सूचना पुलिस को दे दी गई। अगली बड़ी खबर की बात करें तो डीवीसी थर्मल बोकारो के एचओपी सुप्रियो गुप्ता का कोरोना संक्रमण से निधन, दस दिनों में तीसरी मौत। पब्लिक सेक्टर की कंपनी डीवीसी बोकारो थर्मल के उनसठ वर्षीय एचओपी सह मुख्य अभियंता सुप्रियो गुप्ता का कोरोना संक्रमण से निधन हो गया है। उनका इलाज पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर स्थित स्क्वाड हॉस्पिटल में चल रहा था। अगली बड़ी खबर की बात करें तो दो सौ पचास यात्रियों को लेकर मुंबई से चली थी स्पेशल ट्रेन। रांची स्टेशन पर उतरे सिर्फ दस यात्री। मुंबई से खुली सुपरफास्ट स्पेशल ट्रेन के रविवार को रांची स्टेशन जो है पहुंचने के बाद अजीबोगरीब नजारा देखने को मिला, जिस जो है स्पेशल ट्रेन के आगमन को लेकर रेल और जिला प्रशासन की ओर से कोरोना जांच को लेकर इतनी ज्यादा तैयारी चल रही थी, उस ट्रेन से महज पच्चीस यात्री ही रांची रेलवे स्टेशन पर उतरे। हालांकि शुरुआत में स्टेशन पर सिर्फ जो है दस यात्री के उतरने की ही जानकारी मिली, लेकिन बाद में जो है रांची रेल मंडल के जो है सीपीआरओ नीरज कुमार ने स्टेशन पर कुल जो है पच्चीस यात्रियों के उतरने की जानकारी दी है। दरअसल मुंबई से इस स्पेशल ट्रेन में रांची के लिए करीब जो है ढाई सौ यात्री सवार हुए थे, लेकिन जो तमाम यात्री रांची पहुंचने से पहले ही दूसरे स्टेशन पर उतर गए। उधर रांची पहुंचने वाले जो है ढाई सौ यात्रियों की संख्या के आधार पर जिला प्रशासन की ओर से रेलवे स्टेशन पर कोरोना जांच की तैयारी की गई थी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय महामंत्री बोले, शहर से लेकर गांव तक राम उत्सव मनाएगी विश्व हिंदू परिषद। विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद परांडे ने कहा कि इस बार विश्व हिंदू परिषद शहर से लेकर गांव तक राम उत्सव मनाएगी। वर्ष जो है प्रतिपदा यानी तेरह अप्रैल से प्रारंभ होकर हनुमान जयंती यानी सत्ताईस अप्रैल तक इस कार्यक्रम का आयोजन किया जाएगा। देश के उन सभी गांवों में जो है राम उत्सव आयोजित किया जाएगा, जहां पर जो है राम मंदिर निर्माण के लिए चवालीस दिनों तक चलने वाले निधि समर्पण अभियान के दौरान जो है विश्व हिंदू परिषद के कार्यकर्ता पहुंचे थे।
अगली बड़ी खबर की बात करें तो मास्क के साथ अब हेलमेट भी अनिवार्य है। दुमका जिला प्रशासन कोरोना के अलावा हादसे में मरने वालों के प्रति गंभीर है। अब ना तो कोई जो है कोरोना और ना ही हेलमेट के बिना जो है जान गंवाए, इसके लिए दोनों चीज़ों को अनिवार्य रूप से लागू करने के लिए रविवार को परिवहन विभाग व पुलिस ने संयुक्त रूप से नगर थाना के सामने अभियान चलाकर अनदेखी करने वालों से सात हजार रुपये जुर्माना वसूला है। हेलमेट ना पहनने के कारण आए दिन हादसों में लोगों की जान चली जाती है, इसलिए जो है अब अनिवार्य रूप से इसकी भी जाँच कराई जाएगी। तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल NEWS JHARKHAND चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।